कि यह विद्याक्षियों स्वागत है आपका एक बाद फिर गोजी गोडी के इस वीडियो में हम इसकी अल्ट्रा स्रुक्चर के बारे में बात करेंगे तो दाल्टन और फैलिक्स ने 1954 के अंदर इलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप के द्वारा इसकी जो विशिष्ट अल्टरा स्रुक्चर है उसका अधेयन किया उन्होंने और उन्होंने बताया कि यह तीन पार्ट्स का मिलके बना हुआ होता है और यह तीन भाग जो हैं यह एक लाते हैं सिस्टर्णी बट्डियोग्योज एंड वेसिकल्स हूए सिस्टर्णी बेक्योज और तो वेसिकल्स ये तीन मिलकर वोल्जिवोली की स्रचना को बनाते हैं सबसे पहले सिस्टर्नी की अगर हम बात करें तो शिस्टर्नी जो है ये फ्लेटन सेक्स हैं जिन्हें सेकुलस या पैलल मेम्ब्रेन भी कहते हैं ये इलोंगेटिड डबल लेयर स्ट्रक्चर है दुसरे के ऊपर उकस्तित रहती हैं और इनके अंदर जो है स्पेस होता है जो सोलन एंड्स हैं शिस्टर्णी के उनको गोल्जियन वेक्योल्स भोलते हैं और जिनका जो शाइस है वह 180 एंस्ट्रॉंग से लेकर 230 एंस्ट्रॉंग तक साइस हो सकता है और जहां तक इसकी मेंब विदिन सिस्टरन के अंदर वाला जो स्टर्ण के अंदर वाला जो स्टर्ण तक ही यह सिस्टरन ही जो होते हैं यह तीन से बारा कि इस अंधिया में एनिमल सेल्स के अंदर पाई जाते हैं जब कि प्लांट सेल्स में इनकी संख्या दस से बीस तक हो सकती है कुछ फंजाई के अंदर जहां इसे डिक्टियोस आम बोलते हैं यह यूनी सिस्टर्न लोड़के में लिए यानि कि इसके अंदर केवल एक ही सिस्टर्न वो बस्तित होती है जो दो एड्जेसेंट सिस्टर्णी हैं वो एक इंटर सिस्टर्णल स्पेस के द्वारा सैप्टेट रहते हैं जो लगबग 130 M-strong के करीब होता है और इसकी जो रेंज है ये 50 से 200 M-strong तक हो सकते हैं और ये जो सिस्टर्णी है ये आपस में इंटर कनेक्टिब ही हो सकते हैं तो अगर हम बात करें ये सिस्टर्णी जो है ये S-E-R यानि Smooth Endoplasmic Reticulum के सिमिलर होते हैं और कई जगह पर ये जो आपके Smooth Endoplasmic Reticulum है उसके साथ continue भी रहते हैं जहां पर ये सिस्टर्णी continue नहीं होते आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं है वहां पर ऐसी कौन सी फोर्स है जो इस सिस्टर्णी को पास पास रखती है इस इस स्टिल नॉट येट क्लियर इसके बारे मैं भी बहुत ज्यादा नहीं पता है एमोस और ग्रिम्स्टोन ने नाइटीन सिक्स्टी एट में सजेस्ट किया कि एक थिन लेयर ऑफ बेंस मैटिरियल जो कुछ रिजन्स के अंदर ठिकन्ड रहता है ये ग्रिन्यूस को फॉर्म करता है इंटर सिस्टर्णल स्पेसिज के अंदर तो जो दो सिस्टर्णी के मैटिरियल प्रेजन्ट होता है जो प्रोबेबली एक सिमेंटिक मैटिरियल की तरहें काम करता है और सिस्टर्णी को एक साथ जोड़े रखता है तो जो सिस्टर्णी मेंब्रेन्स हैं सिस्टर्ण की जो मेंब्रेन हैं वो फनेस्टेटीड हो सकती है यानि कि उनके अंदर प दूसरा जो पार्ट है गोल्जी बोडी का उसे हम गोल्जियन वेक्योल्स बोलते हैं यह जो वेक्योल्स हैं यह स्फेरिकल कंपोनेंट्स हैं जो लगभग छे सो एंप स्ट्रॉंग डामेटर के अंदर होते हैं और यह जो कंपेव साइड साइ्ड थैस स्ट्रनी की अहुम की डिएग्रेमेटिकल ही देखें गेइंगे इसको कि क्राणी उसके अनदर सब्सक्राइब और इंका साइस जो है वह बेरियेबल होता है जो पाल सव से 2012 के बीच पांशा bit to new вам एक यह अद्व pass तो इसका जो साइज है वह वेक्योल का साथ सो साथ से छे हजार एमस्ट्रोंग के बीच होता है इनका जो फॉर्बिशन है या तो यह सिस्टर्नी की एनलाज्मेंट के कारण होता है या यह जो सेक्रेट्री विसिकल्स हैं उनके फ्यूजन के द्वारा गोल्जियन वेक्योल का निर्मान होता है इन वेक्योल के अंदर एक एमॉर्फोस और ग्रेनूलर सबस्टांस जो है वो भरा रहता है यह जो वेक्योल्स है यह जो मैच्यूरिंग फेस है तो अभी हम बात करें भी डिक्रेमेटिकली मैं आपको दिखांगा कि किस प्रकार से इसकी जो दो सर्फिस गोल्जी वोड़े की हम कह सकते हैं एक कहलाती है फॉर्मिंग फेस वार्मिंग सता है और दूसरी कहलाती है के जो ब्रेजिकल पकुल्रेट इंचैनलर इए और जो इसकी फार्म फेस है वहांपे वेशिकल आकर कॉंटिञ्यूसली जुड़ते रहते हैं तो यह जो वैक्यों हैं इनके अंदर गंशन्स बरह रहता है और जो मैच्यूरिंग फेस हैं वहां से यह कॉंटिन्वसिकल्ट इसको कमपनसेट होता है। न्यू शिस्टर इसको वीयल्स के फॉर्मेशन को Corporation को ऐस दूसने को त्यीर है को स्थ्ट्रॉप्री इस स्य एक ओलुण्व exact deb Damn वेसिकल्स जो होते हैं स्मॉल साइज कंपोनेंट्स है जो लबक 40 M-strong diameter में होते हैं और यह जो Convex surface है सिस्टर नी की वहां पर उपस्तित होते हैं वेसिकल्स जो होते हैं दो टाइटाइप के होते हैं एक कलाते स्मूध और सिक्रेट्री वेसिकल्स जिनके अंदर सिक्रेट्री प्रॉडक्ट्स होते हैं एलजी एंडोप्लाजमिक रेटिकुलम और गोलजी वोडिके और जब यह सिक्रेशन्स हाइली कंसेंट्रेटिड हो जाते हैं देन दीज आर कॉल्ड साइमोजिनिक वेसिकल्स दूसरे जो पार्ट है इसका वो कहलाता है कोटीड वेसिकल्स कोटीड वेसिकल्स जो होती है इनकी सर्फेस रफ होती है और यूजली ये स्टर्ट के आश्पश रहते है तो वे स्टरक्टर है गetonजी वोडिक की समझने का प्रयास करते हैं यह जो है इस आर कॉल्ट सिष्टर्नी ऐ सिस्टर्नी है जहां चुमें कर सर्मों कर रहा हूं और यह जो स्पेस है 이 जो सरफेस है, ये मेच्यूरिंग फेस कह लाती है, और ये जो फेस है, ये फार्मिंग फेस कह लाती है. तो फार्मिंग फेसपे कॉंटिनियो आके वेसिकल्स येनी हम् ट्रांजिशन वेसिकल्स भी बोलते हैं, यह सेकुलर्स की शेप लेकर सिस्टर्णी का पार्ट बनते रहते हैं और यहां पे जो इनकी स्क्रीशन्स हैं उनकी पेकिंग होकर मेच्योरिंग फेसे वेक्योल्स की फॉर्म में इसका जो स्क्रीशन्स है वो बड़ उफ करते रहते हैं यहां से निकलेंगे और यहां से एक तो यह जो मेंब्रेन है इस इंट्रसिस्टरनल स्पेस दो सिस्टरनी के बीच में और यह जो स्पेस है यह इंट्रसिस्टरनल स्पेस कहलाता है एक ही सिस्टरनी के अंदर जो स्पेस है उस स्पेस को हम इन्टसेस्टेनल स्टेस कोתे हैं यह कॉंवेक्स सर्फस है किया सब्सक्राइब और यह जो है कॉंकेव सर्फस जो है वह कॉंकेव सर्फस भीचेज्स बंचिर्पर्यकरेफीra इचर्पेसन और ब्राउंड ने एक और अउटर अर्छेंटोफिलिक एंड इनर अर्जेंटो फिलिक गोल्जी बोडी के अंदर रिजन को डिफ्रेंशेट किया on the basis of silver absorbing capacity मतलब इस गोल्जी बोडी के अंदर कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जो अर्जेंटो फिलिक यानि की silver के प्रती silver ग्राही होते हैं और जो इनर इनकी surface है वो अर्जेंटो फोबिक यानि की silver repelling parts होते हैं गोल्जी बोडी की जो होती है एक definite polarity होती है इसकी जो concave side है वो हमेशा cell membrane की तरफ direct रहती है उसको face करते हुई होती है और उसको हम mature face maturing face या trans face बोलते हैं और यह जो surface है यहां से जैसा मैंने पहले बताया कि गोल्जियन वेक्योल्स जो है वो बड़फ करके यह स्कृत्री वेसिकल्स या लाइसोजोम्स या जाइमोजेनी ग्रेन्यूस जो है वो इस surface से निकलते रहते हैं और uh towards to dancer nucleus तो यू जो गोलजी और है इत the receives of proteins synthesized by rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum through transition vesicles smooth endoplasmic reticulum rough endoplasmic reticulum से त्रावित जो प्रोटीन्स हैं, वो स्मूथ एंडोप्लाजमिक रेटिगुलम से होते हुए, कॉल्जी बोडी का पार्ट बन जाते हैं, और यहां पे इनकी पैकिंग होकर वे क्योल्स के रूप में यह वापिस सेल के अंदर रिलीज करते हैं। कॉल्जी बोडी जो होता है, उसके चारों तरफ एक क्लियर सेटोप्रेजम का वेजन होता है, जहांके रइबोसॉम्स, माइटोकॉंड्रिया और ग्लाइकोजन जो हैं, वो सब बनपस्तित होते हैं। और इस जोन को बोलते हैं, जोन ओप एक्सक्लोजन। इस इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में हम इसकी चारों आध भी चारनれた जोनWow का वेजनदा स्वाट व एक रहां। और पिर अध्य करते हम और फिर फाइनल वेडीयो के अंदर हम इसके फॉंक् внसंट किया हैं। सेवा में बात करेंगें। Thank you very much for watching this video. Thank you.